दोस्तों आज से हम इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक जो 12th का चैप्टर नंबर 2 है वहाँ से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। और दोस्तों रेफरेंस बुक क्या होंगी वो हम पहले आपको बता दें। वो हमारी रेफरेंस बुक पहला तो हम NCERT exemplar है, दूसरा NCERT, जो कि दोनों लगभग सेम ही है, बट क्वेश्चन की बात करें तो यार बहुत डिफरेंट है। ओके, और भी बुक हैं जैसे RD Sharma, ML Agarwal, तो उसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसमें से उसे बताया जाएगा और एक रेफरेंस बुक के तौर पे हम एग्जाम्पलर और NCERT लेकर चलेंगे। दोस्तों हमने ऐसा कई बुक पढ़ा, जैसे उसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट RD Sharma है, तो मैंने उसमें पढ़ा तो देखा 70% या हम 60 to 70% बोली जो क्वेश्चंस हैं वो NCERT और NCERT exemplar से रिलेटेड हैं, उस टाइप के हैं। तो मैंने सोचा NCERT से ही पढ़ाना अच्छा होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इसके फीचर क्या हैं देख लेते हैं। अगर इसके फीचर देखें तो आपको जो चीज़ें वीडियो में बताए जाएंगे, जैसे कि अगर हम कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं, जितना टॉपिक एक वीडियो में कवर होंगे उसके PDF मिलेंगे आपको। दूसरा आपको डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, और ये फ्री ऑफ कोर्स होगा। क्या मैंने बोला? ये टोटली फ्री ऑफ कोर्स होगा, कोई इसके चार्जेस नहीं है। आपको एकदम रियल, जैसे आप घर पे पढ़ते हो, जैसे आप कहीं कोचिंग या ट्यूशन ज्वाइन करते हो, वैसे ही एकदम पढ़ने को इन्वायरमेंट मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यह आपका इंट्रोडक्शन पार्ट है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का। तो इंट्रोडक्शन पार्ट में क्या क्या इम्पोर्टेंट है, कैसे क्या है वो हम देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों अगर आपसे हम बात करें फंक्शन के बारे में, आपको सी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है तो पहले हमें फंक्शन के बारे में ज्ञान जरूर होना चाहिए। तो दोस्तों हमने 11th and 12th में दोनों ही क्लास में रिलेशन एंड फंक्शन पढ़ा है। ओके, तो हमने वहाँ पर क्या देखा, 11th में नहीं वो चीज़ें डिस्क्राइब की गई थी, वहाँ पर तो टाइप बताए गए थे फंक्शन का, तो वहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन था, फिर 12th में भी था, लेकिन यहाँ पर क्या बताया गया 1 1 on 2, इस टाइप के और भी टाइप के फंक्शन हैं, लेकिन उसमें एक 1 1 on 2 दो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि ये वर्ड लाने के लिए यूज किया जाता है इनवर्स।
अगर दोस्तों कोई फंक्शन है इनवर्स तभी एग्जिस्ट करेगा जब वो 1 1 और ऑन टू हो। क्या हमने बोला? कोई भी फंक्शन है वो तभी इनवर्स एग्जिस्ट करेगा जब वो 1 1 और ऑन टू दोनों हो। ये तो समझ में आए। चलिए, लेकिन ये बात आता है क्या हमारा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन वाकई में इनवर्स होता है? ये कैसे इनवर्स वर्ड आ गया ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के सामने, ये जानना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। क्योंकि दोस्तों ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है ना, ये इन्वर्टिबल है ही नहीं, फिर भी इनवर्स कैसे आ गया ये हम आपको अच्छे तरीके से बताएंगे। तो चलिए आपको हम एक ग्राफ के थ्रू बताएंगे। ओके, और हमने जैसा बताया अगर कोई हमारा फंक्शन है, ये तो ट्रिग्नोमेट्रिक है, तो अगर हम कोई फंक्शन के बारे में बात करें ये तभी इन्वर्टिबल होगा। क्या हमने बोला? तभी इन्वर्टिबल होगा जब ये 1 1 और ऑन टू। ये दोस्तों आपका इंट्रोडक्शन वीडियो है, आप ये ओके, तो इंट्रोडक्शन वीडियो आप परेशान ना होइएगा कि इसमें क्या क्या बताया जा रहा है। तो चलिए समझते हैं हमने क्या बोला, फंक्शन इन्वर्टिबल तभी होगा जब वो 1 1 ऑन टू दोनों होगा, और दोनों होना चाहिए। अब 1 1 का मतलब क्या होता है, 1 1 का मतलब समझ लेते हैं। 1 1 का 1 1 फंक्शन या 1 1 मैपिंग बोल दे, तो 1 1 का मतलब क्या होता है ये आप जानते हैं, लेकिन एक इंट्रोडक्शन के रूप में आपको जानना चाहिए। अगर आप भूल गए हो तो जानना इंपॉर्टेंट है। तो 1 1 क्या होता है? <clears throat> 1 1 वो होता है दोस्तों, 1 1 मतलब एक का एक से दोस्तों, ये समझ में। अगर कोई फंक्शन हमारा y equals to 2x है, सपोज y equals to 2x है कोई भी फंक्शन, या हम इसे y को हम क्या कहते हैं, fx भी कहते हैं, या आप रिलेशन एंड फंक्शन में अच्छी तरह से इसे पढ़ा है। तो fx equals to 2x बोले या हम y equals to 2x, एक ही बात हुई। तो यहाँ पर दोस्तों 1 1 का मतलब ये समझ में आता है, अगर मैं ऐसा कोई बना रहा हूँ देखिए, और यहाँ पर डिफाइन है कि f such that R to R, इसका मीनिंग तो आपको रिलेशन एंड फंक्शन सेट वगैरह में ज्ञान ही है कि f such that R to R, ये हमारा डोमेन होता है, ये जो R होता है ये हमारा डोमेन होता है, और ये जो R होता है हमारा को डोमेन होता है। तो आप इन सब चीज़ों से परिचित हैं, फिर भी मैं बता रहा हूँ आपके लिए हेल्पफुल होगा। अब हमने बोला ये आर है, are to are हमने बोल दिया कि हमारा कोई फंक्शन है are to are define है 1 2 3, तो यहाँ पर 2 4 5 6, यहाँ पर are to are और भी एलिमेंट इसमें होंगे, हमने इतने ही एलिमेंट लिया है।
ओके, और भी एलिमेंट होंगे, आपको पता है जितने भी सारे नंबर दिखते हैं, विजुअल हैं, वो सारे रियल नंबर है। तो आपको पता है इनफाइनाइट नंबर है, तो हम बस इतने नंबर लिया। तो आप देखोगे x यहाँ पर अगर 1 रखोगे तो यहाँ पर 1 होगा तो 2 हो जाएगा, मतलब 1 का 2 से, फिर अगर 2 रखते हो 2 का 2 से तो ये 4 का बना रहा है। और दोस्तों 1 3 का किससे, 3 का 6 से बनाएगा, सॉरी दोस्तों मैंने 5 कर दिया, 3 का 6 से बनाएगा। तो आप ऐसे देखोगे ना 1 का 1 से, और फंक्शन का मतलब ही होता है 1 का 1 से ही हो, एक साथ 2 से भी हो, ये मैटर नहीं करता, लेकिन एक का, सॉरी दोस्तों, 1 का 1 से हो, 1 का 2 ना हो पाए। क्या हमने बोला, 1 का कभी 2 ना हो पाए, यहाँ 2 का 1 हो जाए डजेंट मैटर, यहाँ 2 का 1 और 2 का 2 हो सकता है, बट दोस्तों कोई केसेस में 1 और 2 का सेम 2 हो सकता है, लेकिन 1 1 के लिए आपका 1 से 1 से ही होगा, 1 से 1 से ही होगा, किसी का हो, लेकिन ये टोटल जितने एलिमेंट हो इधर ऑक्यूपाई करना चाहिए। क्या हमने बोला, इधर जितने भी सारे एलिमेंट हो इधर सारे इधर से ऑक्यूपाई करना चाहिए, इधर के टोटल इधर से सारे, इधर सारे ना हो वो मैटर नहीं करता है, लेकिन ये जो एलिमेंट हो ये सारे इधर ऑक्यूपाई करें तो ये 1 1 होता है। और ऑन टू जल्दी से जान लीजिए क्या होता है, इसी में हम समझा देते हैं। ऑन टू का मतलब इसी का उल्टा हो जाएगा, इसके सारे एलिमेंट भाई उल्टा हो जाना चाहिए। ये 1 1 मतलब अगर इस तरह से जा रहे हो तो 1 1 है, इस तरह से आ रहे हो तो ऑन टू हो जाएगा दोस्तों। अब उल्टा यही, इसके सारे एलिमेंट इधर ऑक्यूपाई करना चाहिए अकेले से, तो ये हो गया हमारा इन्वर्टिबल। लेकिन हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन ऐसा नहीं है। क्या हमने बोला, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन नहीं है, तो क्यों फिर भी इन्वर्स आया है, ये जानना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए जानते हैं आपको। और हाँ, इन्वर्टिबल क्यों आया ये इसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाया गया है, वो आपको हम समझाएंगे। चलिए पहले ग्राफ से समझते हैं। आपको एक हम ग्राफ लाते हैं, आप इस ग्राफ में देखिए, ग्राफ आपको ये ग्राफ दिख रहा है, ये हमारा साइन का ग्राफ है। हम एक से समझ लेंगे तो साइन कॉस सब अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आपको पहले ये हम साइन का ही बस समझते हैं। तो ये साइन के देखिए ग्राफ है, क्या हमने बोला ऐसे ही होता है, ऐसे ही आप तो देखे ही हैं। तो यहाँ पर देखो, अगर हम क्या कोई फंक्शन एक पहचानने का और एक तरीका होता है, जैसे अगर मैं आपसे बताऊं पहचानने का तरीका कि कोई फंक्शन है कि नहीं, अगर आप ऐसे आपने बनाया, अगर आप ग्राफ ऐसे ऐसे बनाएं, चाहे कैसे बनाएं, आपको चाहे ये वर्टिकल डाल, चाहे आप ऐसे हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल ऐसे आप ऐसे अगर खींच रहे हो, अगर एक ये हमारा कर्व है कोई, अगर एक ही जगह कट कर रहा है, एक को ही खींचना, एक को ही खींच कर दिखाना। अगर ये ऐसा कोई ग्राफ है इस तरह से, मैं कई ग्राफ आपको खींच के दिखा देता हूँ ताकि आपको पहचानने में कोई फंक्शन है कि नहीं, बहुत ईजी होगी। जैसे आप खींचते हो ऐसे आपने खींचा, अगर ऐसे और ऐसे खींचने पर, यहाँ देखो दो जगह कट कर रहा है, या ऐसे खींचने पर यहाँ तो एक ही जगह, अगर कोई भी लाइन यहाँ पर दो जगह कट कर देना तो ये 1 1 नहीं है, और जब 1 1 नहीं है तो इन्वर्टिबल होगा ही नहीं। और यहाँ पर देखो ये कोई फंक्शन, ये पैराबोला है जैसे हमने लिया है दोस्तों, लेकिन आपको इससे कोई मतलब नहीं है, आपको फंक्शन है कि नहीं उससे समझना है। और यहाँ पर भी ऐसे खींचा, यहाँ पर भी दो बार कट कर रहा है, ऐसे खींचा तो एक ही बार तो कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ तो दो बार कट कर रहा है तो ये 1 1 नहीं है। और एक ग्राफ लेते हैं, ऐसे अगर मैंने ग्राफ लिया तो देखो चाहे मैं ऐसे खींचूँ तो यहाँ पर भी एक ही बार कट कर रहा है, चाहे मैं ऐसे खींचूँ तब भी एक ही बार कट कर रहा है, तो ये फंक्शन है। ये क्या है, y equal to x हमने खींच दिया था, ये हमारा क्या था, y square equal to 4ax था, ये x square equal to 4ay था। तो इस तरह से हमारे ग्राफ थे। तो कैसे फंक्शन पहचानते हैं ये हमने समझ लिया, 1 1 है कि नहीं, भाई फंक्शन नहीं है तो 1 1 कैसे होगा, तो ऐसे हमने समझा अच्छे से। अब आपको ग्राफ से समझाते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्यों इन्वर्टिबल नहीं है। अब आप देखो ये हमारा है ऐसे, अब आप हमने बोला कि आपसे हॉरिजॉन्टल लाइन, आप y के अलोंग जैसे ये हॉरिजॉन्टल लाइन है ना, हॉरिजॉन्टल, और ये वर्टिकल होता है, ऐसे मैं कर रहा हूँ तो एक ही जगह, अगर मैं ऐसे करूँ तो एक ही जगह कट कर रहा है, लेकिन अगर मैं इस तरह से खींच रहा हूँ तो आप देख रहे हो 1 2 3 4 इनफाइनाइट, ऐसे ही तो चला जाता है इनफाइनाइट तक, ये भी इनफाइनाइट है, तो कई जगह क्रॉप कर रहा है, कट कर रहा है, कट कर रहा है कि नहीं। तो ये इसलिए ये फंक्शन नहीं होता है भाई, मतलब कि आपको फंक्शन का एक्चुअल मीनिंग, हम फंक्शन तो कह देते हैं लेकिन एक्चुअल मीनिंग नहीं पता होता है हमें। इसके पीछे बहुत गहराई है दोस्तों। मैं आपको बेसिक से बेसिक, ये बहुत बड़ी बुक है, ये फॉरेन बुक है जिससे मैं बता रहा हूँ, तो उसमें ये बहुत अच्छे से समझाया गया है। तो हमने ये रिस्ट्रिक्शन यहाँ लगाया गया है, देखिए ये रिस्ट्रिक्शन अगर यहाँ से लेके ये -π/2 से अगर π/2 तक रिस्ट्रिक्शन लगाते हो तो आप चाहे वर्टिकल खींचो, चाहे आप हॉरिजॉन्टल खींचो, चाहे आप वर्टिकल खींचो, तब एक ही जगह क्रॉप कर रहा है, चाहे जहाँ खींच लो, है कि नहीं। जैसे कि मैंने बोला यहाँ पर ये हमारा एक नया ग्राफ बन गया है कि साइन का, हमने ये हमारा सपोज करो -π/2 है, सपोज कर लो ये π/2 है, तो आपको ऐसे कुछ बनने को मिला, ऐसे ग्राफ मिला -π/2 से π/2, ये हमारा ग्राफ है। तो यहाँ पर चाहे ऐसे खींचो तब भी एक ही जगह क्रॉप कर रहा है, चाहे ऐसे कहीं भी खींचो तब भी हमारा फंक्शन को एक ही जगह कट कर रहा है, यहाँ पर भी एक ही जगह, तब तो ये फंक्शन होगा। किसके अलॉन्ग ये रिस्ट्रिक्शन लगाया गया है कि हम पढ़ेंगे तो -π/2 से π/2 ही तक पढ़ेंगे, तभी ये हमारा फंक्शन होगा। तो यहाँ पर भी यहाँ देखो ये लाइनिंग किया गया है, ये -π/2 से लेके 2 तक, आप देख रहे हो ना, तो यहाँ तक रहेगा तभी ये इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। इसमें ये 1 1 भी होगा और ऑन टू भी होगा दोस्तों। तो I hope आपको ये बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ रहा होगा, है कि नहीं। जैसे कि देखिए ग्राफ वही बना ना, ये जो ग्राफ मैंने काट के दिखाया उसमें, ये चाहे आप ऐसे खींचो चाहे ऐसे खींचो, एक ही जगह तो ग्राफ कर रहा है, चाहे यहाँ खींचो एक ही जगह तो ग्राफ कर रहा है, है कि नहीं। तो ये हमारा साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ था, हमने इसे अच्छे से समझा बहुत बेहतरीन तरीके से। और दोस्तों इसमें 3 पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी के 3 पॉइंट है, मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये आप अपने माइंड में रिलोड कर लीजिएगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले तो आपको याद होना चाहिए कि आपका रेंज क्या है और डोमेन क्या है। साइन इनवर्स का दोस्तों ये देखिए, ये हमारा क्या होता है, ये हमारा डोमेन होता है। क्या मैंने बोला, ये हमारा डोमेन्स होते हैं और ये हमारे रेंज होता है। क्या मैंने बोला, ये जो देखो -π/2 से π/2 है ना, ये हमारा रेंज होता है। तो देखो सबका अलग अलग है रेंज, ओके। और साइन इनवर्स का देखिए डोमेन क्या है, -1 से लेके 1 तक, और ये -π/2 से π/2 तक। तो ये आप लर्न कर लेंगे अच्छे से, इसके बिना तो आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे। और दोस्तों जो 3 पॉइंट है जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, वो आपको रिमेंबर करना है, तो मैं बताता हूँ, चलिए नोट कर लीजिएगा, जो कि एनसीईआरटी में है। आप लोग क्या है कि अक्सर ना जो एनसीईआरटी महाभारत है, छोटी छोटी वर्डों में बहुत बड़ा बड़ा चीज़ें आपको मिलता है। तो पहला पॉइंट है देखिए, sine inverse should not be confused with कि साइन इनवर्स टोटली। जैसे ये जो साइन इनवर्स है ना, अगर मैं लिखूँ साइन इनवर्स एक्स है, तो इससे आप कंफ्यूज ना होइएगा कि साइन एक्स का टोटली का इनवर्स है और इसे मैं लिख दूंगा 1 अपान साइन एक्स। नो, कभी नहीं दोस्तों, ये कंफ्यूज मत होइएगा। ये आपने लिख दिया तो पूरा आपने गलत कर दिया, तो ये आप कंफ्यूज ना होइएगा। देखिए जैसे इनफैक्ट आप ऐसे नहीं लिख सकते हो। फिर अब दूसरा पॉइंट हमारा है, whenever no branch of an inverse trigonometric function is mentioned. मतलब कि अगर आपको कोई क्वेश्चन दिया गया, जैसे कि अगर मैं आपको ये क्वेश्चन दिखाऊं एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल नंबर 1 एनसीईआरटी का, आपको एकदम ब्रीफ मिलेगा दोस्तों, आप टेंशन ना लीजिएगा, आप बहुत ही अच्छे स्टूडेंट हो, आप वीडियो बस देखते रहो। तो आप देखो फाइंड the principal value, अभी प्रिंसिपल वैल्यू क्या होगा अभी मैं बताऊंगा। अब देखिए जो क्वेश्चन दिया गया साइन इनवर्स 1 अपान √2, यहाँ पर मेंशन नहीं है कि ये जो है ना कि sine inverse belongs to -π/2 से π/2, तो ये आप इससे टेंशन ना लीजिएगा। यहाँ पर पहले ही बता दिया गया है whenever no branch of inverse trigonometry function is mentioned, We mean the principal value branch of that function. यहाँ पर हम प्रिंसिपल वैल्यू कि हमारा जो यहाँ पर साइन इनवर्स है ना, ये बिलोंग्स करता है कहाँ, ये बिलोंग्स करता है क्या इसकी -π/2 से, ये हम मान लेंगे अगर ये साइन है, और जो भी है उनके हम ब्रांच लर्न किए रहेंगे वो हम सपोज कर लेंगे इस तरह से। ओके, तो I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा बेहतरीन तरीके से। तो मैं आपको NCERT का एक एक वर्ड का मतलब समझा रहा हूँ। ओके, तो नेक्स्ट is क्या, the value of an inverse trigonometric function which lies in the range of the principal branch is called the principal value. मतलब हमने क्या बोला, ये जो प्रिंसिपल वैल्यू क्या होता है मैं आपको वही समझाने की अभी कोशिश कर रहा हूँ कि प्रिंसिपल वैल्यू क्या होता है। प्रिंसिपल वैल्यू वो होता है जो हमारा जो माइनस ये π/2, देखिए मैं दोस्तों आपको NCERT book पर ही लिख के रेफरेंस बता रहा हूँ, आप मत लिखिएगा इस पर। ओके, आप अपनी किताब को सुरक्षित रखिएगा, आप अपनी बुक में नोट्स बनाइएगा अच्छे से। तो मैंने क्या बोला दोस्तों, ये जो साइन इनवर्स है ये -π/2 से π/2 के बीच में होता है इसका रेंज। तो इसके बीच की जो वैल्यू होती है ना, जो हम सॉल्व करेंगे तो आप देखोगे सॉल्व कैसे करते हो मैं आपको बताऊंगा। ये π/2 आया सॉल्व करते समय, ये π/2 आया इसका आंसर। तो जो π/2 आया इसके बीच का है ना, तब इसके बीच का है, इसी को हम प्रिंसिपल वैल्यू कहते हैं, जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हमारा दिया होता है। I hope दोस्तों आपको अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाया है। Okay, thank you.